हेलो दोस्तों, आप सभी को हमारे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आपको टाइटल और थंबनेल से पता चल गया होगा कि आज की वीडियो का विषय क्या होने वाला है। तो चलिए देर ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, आज की चर्चा हम इंडिया की टॉप टेन एम्स मेडिकल कॉलेज के बारे में कुछ जानकारी हासिल करेंगे। वैसे देखा जाए तो हमारे इंडिया के अंदर बहुत सारे एम्स कॉलेज है। उन सारे एम्स कॉलेज में से हमने बहुत रिव्यू करने के बाद ये टॉप टेन एम्स कॉलेज को आपकी सामने पेश कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स, हमारे लिस्ट में सबसे ऊपर AIIMS Delhi है। AIIMS Delhi को नंबर एक पर रखने का कारण ये है कि ये कॉलेज हर स्टूडेंट का ड्रीम कॉलेज है। AIIMS Delhi जो स्टूडेंट नीट का पेपर दिया है उसका या जो देने वाला है उसका भी, इसके साथ साथ हर वो पेरेंट्स का भी ड्रीम कॉलेज है। इस कॉलेज का जैसा नाम वैसा काम है। AIIMS Delhi में हर साल कट ऑफ भी बहुत ज्यादा रहता है। यहाँ पर ऑल इंडिया कोटा में लगभग तिरपन रैंक पर ही ऑल सीट क्लोज हो जाता है और यहाँ जो फीस होता है वो ना के बराबर होता है, सिर्फ पाँच हजार आठ सौ छियासी रुपया होता है और वो भी पूरा एमबीबीएस कोर्स के लिए। इसके अलावा हॉस्टल चार्ज भी फ्री होता है। हमारी सूची के दूसरे स्थान पर AIIMS Jodhpur है। AIIMS Jodhpur भी हर स्टूडेंट का सपना होता है। यहाँ की इंफ्रास्ट्रक्चर सबसे बेस्ट है, हर चीज यहाँ की अनोखा है। हर एम्स कॉलेज का फीस लगभग सेम ही होता है। संस्थान ने एनआईआरएफ 2022 रैंकिंग में मेडिकल श्रेणी में 100 में से सत्तावन दशमलव सैंतालीस समग्र स्कोर के साथ सोलहवां रैंक हासिल की है। यह 2012 में स्थापित किया गया है और स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय के तहत स्वायत्त रूप से संचालित होता है। यहाँ पर एमबीबीएस की पूरा साढ़े पाँच साल के लिए तेरह हजार बहत्तर रुपए का फीस है और 2021 में यहाँ cut off all India rank 145 था और क्लोज छह सौ उनचास था और मार्क्स छह सौ पिचासी जिस स्टूडेंट का था उसे यहाँ पर सीट मिला था। हमारी सूची के तीसरे स्थान पर AIIMSBhubaneswar है। भुवनेश्वर एम्स जैसा नाम वैसा काम। यह मेडिकल कॉलेज ओडिशा में है। ओडिशा के मौसम और संस्कृति बड़ा ही निराला है। भुवनेश्वर को मंदिर का शहर भी कहा जाता है और यहाँ पर सभी प्रकार की सुविधा है। भुवनेश्वर एम्स का अगर बात करें तो यहाँ का भी इंफ्रास्ट्रक्चर सबसे बेस्ट है। AIIMSBhubaneswar को 2022 के लिए शिक्षा मंत्रालय के तहत एनआईआरएफ द्वारा देश में 26 व सर्वश्रेष्ठ मेडिकल कॉलेज का दर्जा दिया गया है। AIIMSBhubaneswar में भी कट ऑफ हाई रहता है। यहाँ पर 2021 में ओपनिंग रैंक 78 और क्लोजिंग रैंक पाँच सौ छियासी था। यहाँ पर छह सौ सतासी मार्क्स लाने वाले स्टूडेंट को सीट मिला था। हमारी सूची के चौथे स्थान पर AIIMS Bhopal है। अधिकांश छात्रों के लिए AIIMS Bhopal AIIMS Delhi के बाद पहली पसंद में से एक है। शहर के अंदर स्थित होने के कारण इसे अन्य एम्स की तुलना में बढ़त मिलती है। एकेडमिक रूप से यह कई अंतर्राष्ट्रीय चिकित्सा सम्मेलनों के साथ सर्वश्रेष्ठ कॉलेजों में से एक है। AIIMS Bhopal की स्थापना 2012 में हुई थी और इसके अस्पताल का उद्घाटन 26 जनवरी 2013 को हुआ था। AIIMS Bhopal हर साल एमबीबीएस कोर्स के लिए 100 और बीएससी ऑनर्स नर्सिंग कोर्स के लिए सात छात्रों को लेता है। एमबीबीएस पाँच साल फुल टाइम आठ हजार एक सौ चालीस रुपए रुपए फीस लेता है। AIIMS Bhopal में भी हर तरह की सुविधा उपलब्ध है। यहाँ पर 2021 में ओपनिंग रैंक 108 और क्लोजिंग रैंक पाँच सौ बहत्तर था और 688 मार्क्स लाने वाले स्टूडेंट को सीट मिला था। और हमारी सूची के पांचवें स्थान पर AIIMS Rishikesh है। यह एक सार्वजनिक विश्वविद्यालय है जो भारत की केंद्र सरकार द्वारा संचालित है। यह चिकित्सा शिक्षा के लिए एक बहुत अच्छा कॉलेज है। AIIMS Rishikesh केजीएमयू लखनऊ से faculty, campus life, infrastructure, hostel facility, library, laboratory आदि के मामले में बेहतर है। देखा जाए तो AIIMS Rishikesh प्रकृति की गोद में स्थित है। गंगा के सामने प्राकृतिक सुंदरता के साथ सबसे खूबसूरत परिसर है। दूसरी तरफ AIIMS Jodhpur में प्राकृतिक सुंदरता का अभाव है और गर्मियों में भीषण गर्मी का अनुभव होता है। एमबीबीएस सीटों के लिए अब तक कुल 100 सीटें हैं, जिनमें से 27 ओबीसी के लिए, 15 एससी के लिए और 8 एससी श्रेणी के छात्रों के लिए आरक्षित है। प्रत्येक श्रेणी के पीडब्ल्यूडी उम्मीदवारों के लिए पाँच प्रतिशत सीटें आरक्षित है। यह उच्च स्तर के शिक्षाविदों के साथ एक बहुत अच्छा मेडिकल कॉलेज है और हमारे देश में लगभग सबसे सुंदर परिसर बहुत सुंदर है। यहाँ पर 2021 में ओपनिंग रैंक दो सौ इक्यावन और क्लोजिंग रैंक नौ सौ उनहत्तर था और 680 मार्क्स लाने वाले स्टूडेंट को सीट मिला था। अब हमारी सूची के छठा स्थान पर AIIMS Nagpur है। अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान नागपुर एक चिकित्सा अनुसंधान सार्वजनिक उच्च शिक्षा संस्थान है जो नागपुर, महाराष्ट्र, भारत में multi modal international cargo hub और हवाई अड्डे पर स्थित है। यह जुलाई 2014 में घोषित चार चरण आईवी अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थानों में से एक है। यहाँ पर 125 एमबीबीएस।
सीट्स है और 6,800 रुपए फीस है। ये कॉलेज 2018 में स्थापित अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान नागपुर 150 एकड़ के क्षेत्र में फैला हुआ है। संस्थान पूर्णकालिक स्नातक डिग्री कार्यक्रम एमबीबीएस प्रदान करता है और इसे छात्रों के कौशल में वृद्धि सुनिश्चित करने के लिए अभिनव रूप से डिजाइन किया गया है ताकि वे देश की स्वास्थ्य संबंधी जरूरतों को पूरा कर सके। इस वर्ष 2021 में संस्थान में प्रवेश राष्ट्रीय पात्रता प्रवेश परीक्षा एनईटी के माध्यम से होगा। वरिष्ठ माध्यमिक परीक्षा में भौतिकी, रसायन विज्ञान और जीव विज्ञान जैव प्रौद्योगिकी रखने वाले छात्र प्रवेश के लिए उपस्थित हो सकते हैं। यहाँ पर 2021 में ओपनिंग रैंक 243 और क्लोजिंग रैंक 1628 था और 672 मार्क्स लाने वाले स्टूडेंट को सीट मिला था। अब हमारी सूची के सातवां स्थान पर एम्स पटना है। अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान या एम्स पटना प्रधानमंत्री स्वास्थ्य सुरक्षा योजना पीएमएसएसवाई के तहत भारत सरकार के स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा 2012 में स्थापित सात एम्स में से एक है। यह परिसर एक एकड़ में फैला हुआ है, जिसमें आवासीय परिसर 34 एकड़ में बना है और मुख्य चिकित्सा परिसर 100 एकड़ से अधिक है। एम्स पटना में एक सामुदायिक आउटरीच कार्यक्रम 36 है, जो अब तक 100 से अधिक शिविर आयोजित कर चुका है। परिसर पटना शहर से लगभग 8 किमी दूर बसौला गांव में स्थित है। एम्स पटना में 35 से अधिक विभाग हैं जो छात्रों को उच्च स्तर की शिक्षा प्रदान करते हैं। इंफ्रास्ट्रक्चर एम्स पटना किसी भी अन्य एम्स कॉलेज की तुलना में एक सुरक्षित कॉलेज है। मैं इसके फैकल्टी सदस्यों और प्लेसमेंट के कारण संतुष्ट हूँ। प्लेसमेंट यह एक बहुत अच्छा कॉलेज है और छात्रों के पढ़ने के लिए एक अच्छा माहौल भी है। यह सबसे अच्छे पाठ्यक्रमों में से एक है। एम्स पटना एमबीबीएस जैसे विभिन्न पाठ्यक्रमों में प्रवेश प्रदान करता है। एम्स पटना द्वारा प्रदान की जाने वाली विभिन्न सुविधाएं वाईफाई, केंद्रीय रूप से वातानुकूलित चिकित्सा सहायता प्रणाली, gym, sports complex, indoor games, outdoor games, canteen, boys hostel, girls hostel, LCD projector, library and information centre, practical lab, auditorium है, संगोष्ठी कक्ष, बैंक और आदि। यहाँ पर 2021 में ओपनिंग रैंक 103 और क्लोजिंग रैंक दो दो था और छह मार्क्स लाने वाले स्टूडेंट को सीट मिला था।
हमारी सूची के आठवां स्थान पर AIIMS Raipur है। AIIMS Raipur UG, PG, super speciality और डॉक्टरेट स्तर पर पूर्णकालिक MBBS, MD, MS, DM, MCH, PDCC और पीएचडी कार्यक्रम प्रदान करता है। AIIMS Raipur भी पैरामेडिकल और सर्टिफिकेट कोर्स जैसे BSc, bachelor in audiology and speech language pathology BASLP, advance diploma in radiotherapy technology ADRT और यूजी स्तर पर pre hospital trauma technician PTT और पीजी में एमपीएच प्रदान करता है। 2012 में AIIMS Raipur में भर्ती पहले बैच में 50 छात्र शामिल थे। अगले वर्ष इसमें 50 और सीटें जोड़ी गई। इस प्रकार AIIMS Raipur में एमबीबीएस सीटों की कुल संख्या 100 हो गई। AIIMS Raipur में भी एमबीबीएस स्टूडेंट्स के लिए हर प्रकार की सुविधा है। यहाँ का जो पिछले साल यानी 2021 में ओपनिंग रैंक छह और क्लोजिंग क्लोजिंग रैंक 1134 था और 676 मार्क्स लाने वाले स्टूडेंट को सीट मिला था और एनआईआरएफ रैंकिंग के अनुसार उनचास स्थान पर है। हमारी सूची के नवम स्थान यानी नौवां स्थान पर AIIMS Kalyani है। AIIMS Kalyani का बिल्डिंग बहुत ही सुंदर है और ये अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान कल्याणी एक सार्वजनिक अस्पताल और मेडिकल स्कूल है जो सगुना, कल्याणी, पश्चिम बंगाल, भारत में स्थित है और एम्स और राष्ट्रीय महत्व के संस्थानों में से एक है। संस्थान 50 एमबीबीएस छात्रों के पहले बैच के साथ चालू हो गया, जो सितंबर 2019 में शुरू हुआ। 2019 में चालू होने वाले छह एम्स में से एक 2020 में सीटों की संख्या 50 से बढ़ाकर 125 कर दी गई। कोलकाता से AIIMS Kalyani सिर्फ 40 किलोमीटर की दूरी है। अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान AIIMS Kalyani को प्रधानमंत्री स्वास्थ्य सुरक्षा योजना पीएमएसएसवाई के तहत आधिकारिक तौर पर मंजूरी दी गई थी। AIIMS Kalyani राष्ट्रीय महत्व का एक संस्थान है जिसकी स्थापना तीन स्तरों पर असंतुलन को दूर करने के उद्देश्य से की गई है। क्षेत्रीय विशेषता और नर्सों और अन्य स्वास्थ्य पेशेवरों के लिए चिकित्सा डॉक्टरों का अनुपात। यह अपनी सभी शाखाओं में स्नातक और स्नातकोत्तर चिकित्सा शिक्षा में शिक्षण के पैटर्न विकसित करने का इरादा रखता है ताकि भारत के सभी मेडिकल कॉलेजों और अन्य संबद्ध संस्थानों में चिकित्सा शिक्षा के उच्च स्तर पर प्रदर्शन किया जा सके। स्वास्थ्य सेवा को और बढ़ाने के लिए AIIMS Kalyani वैकल्पिक चिकित्सा प्रणाली आयुष पर विशेष जोर देता है। बाद के चरणों में AIIMS Kalyani विभिन्न सुपर स्पेशलिटी विभागों के विस्तार के माध्यम से सेवाओं के स्पेक्ट्रम को व्यापक बनाने की संभावना है। यहाँ का जो पिछले साल यानी 2021 में ओपनिंग रैंक पाँच सौ चौरानवे और 3420 क्लोजिंग रैंक था और छह सौ छप्पन मार्क्स लाने वाले स्टूडेंट को सीट मिला था। और अब अंत में यानी दसवें स्थान पर AIIMS Gorakhpur है। गोरखपुर एम्स भी बहुत ही स्टूडेंट का ड्रीम कॉलेज है। AIIMS Gorakhpur स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय भारत सरकार द्वारा प्रधानमंत्री स्वास्थ्य सुरक्षा योजना PMSSY के तहत पहल के एक भाग के रूप में स्थापित नए एम्स में से एक है। इन संस्थानों की स्थापना देश में गुणवत्तापूर्ण तृतीयक स्तर की स्वास्थ्य सेवा में क्षेत्रीय असंतुलन को ठीक करने और स्नातक और स्नातकोत्तर चिकित्सा शिक्षा और प्रशिक्षण में आत्मनिर्भरता प्राप्त करने के उद्देश्य से की गई है। AIIMS Gorakhpur स्वास्थ्य की सभी शाखाओं में कर्मियों के प्रशिक्षण के लिए उच्चतम क्रम की शैक्षिक सुविधाओं को एक स्थान पर एक साथ लाने के लिए चिकित्सा विज्ञान और संबंधित क्षेत्र की सभी शाखाओं में स्नातक और स्नातकोत्तर चिकित्सा शिक्षा के साथ साथ नर्सिंग और पैरामेडिकल प्रशिक्षण प्रदान करेगा। देखभाल गतिविधियों AIIMS Gorakhpur और PMCH दोनों ही भारत के उत्कृष्ट सरकारी मेडिकल कॉलेज है और यहाँ का लैब, लाइब्रेरी, क्लासरूम, मेस सब कुछ बहुत ही अच्छा है। यहाँ का जो पिछले साल यानी 2021 में ओपनिंग रैंक 1207 और 3412 क्लोजिंग रैंक था और छह सौ चौवन मार्क्स लाने वाले स्टूडेंट को सीट मिला था। तो कुल मिला के ये था हमारे भारत के मेरी सोच के अनुसार टॉप 10 एम्स कॉलेज। क्या मेरा सोच सही या गलत कमेंट की माध्यम से जरूर बताएं। आज की वीडियो में बस इतना ही। फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। धन्यवाद।